तो दोस्तो शाओमी ने इस पेन में अपने एक इवेंट के दोरान मी 90 स्मार्टफोन लॉंच कर दिया है हलाग इससे पहले इसका नाम रेडमी के 20 प्रो था अब इसका नाम यापर क्यों चेंज किया है इस वारे में तो फलाल नहीं बता लेकिन इस स्मार्टफोन के साथ साथ शामी ने अपना मी इलेक्टर के स्कूटर प्रो, मी स्मार्टवेंड फॉर और भाहिया इसके साथ साथ मी ट्रू वाइलेसे छे फोन भी लॉंच किये हैं फिलाल इस वीडियो में हम बात करने वाले Mi90 के Features, Price, Specifications के वारे में तो लेस गो तो दोस्तो सबसे पहले अगर हम इस स्मार्टफोन की डिस्पले के वारे हम बात करें तो इसमें में 6.39 इस की Full HD Plus AMOLED डिस्पले देखने को मिलती है बाकि इस डिस्पले पे हमें Crystal 2.5D और Gorilla Glass 5 का प्रोटक्शन भी देखने को मिलता है फोन में प्रोसेसर की बात करें तो 2.2 गीगाहट सॉक्ड़कोर Qualcomm Snapdragon 730 का प्रोसेसर देखने को मलता है इसके लावा Adreno 618 का GPU याने की Graphic Card देखने को मलता है बात करें फोन में Storage की तो यहाँ पर वही है इसके दो Variants है भी लेवल है एक तो 6GB RAM के साथ में 64GB internal storage और दूसरा 6GB RAM के साथ में 128GB internal storage अब इन दोनों ही Smartphones के मलदब दोनों ही Variants के internal storage को हम expand नहीं कर सकते है अब बात करें फोन में camera features की तो इसके रियर वैनर पर ट्रिपल रियर camera setup देखने को मलता है जिसमें primary camera 48MP का वहीं दूसरा camera 8MP का टेली फोटो लेंस के साथ में आता है और तीसरा camera अल्टरा वाइट सेंसर के साथ में 13MP का देखने को मलता है बहीं इसका rear camera बहीं 2X optical zoom से लेके 10X optical zoom तक को support करता है बात करें इसके front dining selfie camera गी तो 20MP का pop-up selfie camera देखने को मलता है जो की AI powered features के साथ में आता है बागी बात करें फोन में battery की तो 4000 mH की battery देखने को मलती है जो की 18W fast charge को support करती है अब other connectivity features की बात करें तो वाई-फाई बिलू डूट बोल्टी के साथ साथ 3.5 iam got you jack fingerprint sensor fm radio इसके अलाबा इस smartphone की जो कीमत है वो है 25,890 रुपए तो मतलब जो हम सोच रहे थे जो इससे expectation थे फिलाल तो ठीक ठाक है आपको इस चनल पर अबने खुत के माशा हिंदी में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद very much